नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ARVIND MISHRA स्वागत करता है आपका घर बैठे खेल खेल में हिन्दी साहित्य सीखने के इस कार्यक्रम में। दोस्तों, भक्ति काल के लगभग सभी छोटे बड़े सूक्ष्म और गहन पहलुओं पर चर्चा लगभग हो चुकी है। फिर भी आप में से कुछ मित्रों ने फोन करके ये कहा कि NIRGUN KAVYA DHARA की विशेषता कैसे लिखें। तो दोस्तों, आज हम लोग NIRGUN KAVYA DHARA की विशेषता को देखने की कोशिश करेंगे। हालांकि उसकी भी चर्चा हमने की है। आप देखें तो संत धारा की विशेषताएं अलग हैं और सूफी धारा की विशेषताएं अलग हैं। फिर भी यदि मान लीजिए पूछ लिया जाए NIRGUN KAVYA DHARA की विशेषता कैसे लिखें, या NIRGUN KAVYA DHARA की काव्यगत विशेषताओं पर चर्चा करें, या NIRGUN KAVYA DHARA की मुख्य प्रवृत्तियों पर चर्चा करें, या NIRGUN KAVYA DHARA की मुख्य रूढ़ियों पर चर्चा करें, तो इस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखा जाए। दोस्तों, निर्गुण का अर्थ गुणों से परे होता है, जो गुणातीत हो। और गुण का क्या अर्थ होता है? गुण किसी भी पदार्थ की विशेषता को कहते हैं, उस पदार्थ की पहचान को कहते हैं। गुण पदार्थ का धर्म है। कोई पदार्थ कैसा है, ठोस है, द्रव्य अवस्था में है, गैसीय अवस्था में है, लंबा है, छोटा है, काला है, दुबला है, कैसा है। यानी गुण किसी भी वस्तु के स्वरूप, आकार, प्रकार, उसकी पहचान बताने वाले धर्म को कहते हैं। इसलिए किसी वस्तु की पहचान इंद्रियों के माध्यम से होती है। तो मतलब साफ है, जो इंद्रियों का विषय हो वही गुण युक्त सत्ता है और वही सगुण सत्ता है। तो इंद्रियों का क्या मतलब है? जिस वस्तु को हम छू सकें, देख सकें, छू सकें, सूंघ सकें, उसका स्वाद ले सकें, उसकी आवाज सुन सकें, उसके बारे में कुछ कह सकें, तो ऐसी सभी सत्ता को गुण युक्त सत्ता कहते हैं। इसीलिए इंद्रियों के पांच भेद किए गए, आपने सुना होगा, श्रव्य इंद्रिय, दृश्य इंद्रिय, घ्राण इंद्रिय, स्वाद इंद्रिय, स्पर्श इंद्रिय। यानी जिस सत्ता को हम छू सकें, उसका स्वाद बता सकें, उसका रंग रूप बता सकें, ऐसी सभी सत्ताएं गुण युक्त होती हैं।
तो निर्गुण का अर्थ जो इंद्रियों का विषय ना हो, अर्थात जो इंद्रियों से परे हो। तो जो इंद्रियों से परे होगा, यानी उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते, तो अकथ्य होगा। यदि उसका रूप आकार नहीं है तो वह निराकार होगा, अरूपात्मक होगा। यदि वह वस्तु है ही नहीं तो स्थान नहीं छेकेगी, इसलिए वस्तु असीम होगी, सीमा रहित। यदि वह वस्तु है ही नहीं तो उसकी तरह कोई वस्तु नहीं होगी, उसका कोई विकल्प नहीं होगा, इसीलिए निर्गुण सत्ता निर्वैकल्पिक होती है तथा अनुपम भी होती है, उसकी कोई उपमा नहीं दे सकते। दोस्तों, एक बात और समझने लायक है कि जब भी आप भक्ति काल की चर्चा करते हैं, यानी भक्ति काव्य धारा में जिस उपासना की बात करते हैं, तो इस उपासना के दो आधार हैं, निर्गुण और सगुण। सगुण का अर्थ वह ईश्वर जो अवतार ले और लीला करे। अवतार यानी जन्म, लीला यानी कर्म। जो सत्ता जन्म लेगी और जो कर्म करेगा, तो जन्म लेते ही आप उसके रूप, आकार, गुण आदि की चर्चा कर सकते हैं। और यदि कोई सत्ता कुछ कर्म करे, लीला करे, तो उसकी कहानी भी बयां कर सकते हैं। इसलिए सगुण ब्रह्म जन्म लेकर, जन्मा होकर, अवतारी होकर लीला प्रणीत होता है, इसलिए आप उसके सामाजिक संबंधों की कथा कह पाती हैं। किंतु निर्गुण ब्रह्म ना तो अवतार लेता है अर्थात जन्म नहीं लेता, ना ही कोई लीला करता है अर्थात कोई कर्म नहीं करता। तो जो ब्रह्म अवतार और लीला से परे हो अर्थात जो निर्गुण हो, तो जाहिर सी बात है ऐसा ब्रह्म अकथ्य होगा, अरूपात्मक होगा, निर्वैकल्पिक होगा, अनुपम होगा, असीमित होगा, अगणित होगा, अपरिमेय होगा। तो अब यहीं से पकड़िए, निर्गुण ब्रह्म की सबसे बड़ी विशेषता रहस्यात्मकता है। साहित्य में, भक्ति काल में या भक्तिकालीन साहित्य की वह धारा जो अरूपात्मक ब्रह्म की चर्चा करे, निर्गुण ब्रह्म की चर्चा करे, तो ऐसी धारा को NIRGUN KAVYA DHARA या निर्गुण साहित्य कहते हैं। निर्गुण साहित्य की सबसे पहली विशेषता है ब्रह्म यहाँ निर्गुण है, जो अवतार और लीला से परे है। इसलिए कबीर भी कहते हैं, यदि निर्गुण धारा की बात करें तो इसकी दो शाखाएं हैं, संत धारा, सूफी धारा।
संतों में कबीर सबसे प्रखर और चर्चित माने गए और सूफियों में मलिक मोहम्मद जायसी। इन सभी संतों ने ब्रह्म के अवतार को खारिज किया और तब कबीर को कहना पड़ा, दशरथ सुत हूँ लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। तो दोस्तों, सबसे पहली बात कि NIRGUN KAVYA DHARA में निर्गुण ब्रह्म की उपासना की जाती है, जो अवतार और लीला से परे है। जो अवतार यानी जन्म नहीं लेगा तो उसकी कथा भी नहीं होगी, इसलिए NIRGUN KAVYA DHARA का ब्रह्म अकथ्य है। और जो अकथ्य होगा, जिसे कहा न जाए, वह रहस्य का विषय होगा। इसलिए दूसरी विशेषता रहस्यात्मकता। और तब कबीर जैसे संतों को कहना पड़ा, पार ब्रह्म को तेज का कैसा है उन्मान, कहिबे को शोभा नहीं, देखा ही परमान। अब आप कहेंगे कि इन संतों ने निर्गुण को ही क्यों अपनाया? दोस्तों, उस काल में समाज विभाजित था। सगुण ईश्वर के नाम पर मूर्ति पूजा, तीर्थाटन और कर्मकांड के नाम पर समाज में कई आडंबर व्याप्त थे, समाज में व्यभिचार व्याप्त था, समाज में शोषण व्याप्त था। और तो और लोग जाति, धर्म और वर्ण के आधार पर बंटे हुए थे। यदि सबका ईश्वर बंट जाए तो ईश्वर ही उस काल में पिता था, सृष्टि करता। जब पिता ही बंट जाए तो संतान भी बंट जाएगी। इसीलिए निर्गुण संतों ने निर्गुण ब्रह्म को अपनाया, जो जन्म अवतार लीला से परे हो और जिसका रूप आकार न हो तो उसकी मूर्ति भी नहीं होगी। तो फिर ऐसे ब्रह्म को मंदिर मस्जिद से निकालकर उसे घट घट व्यापी बनाया जा सकता है। और तब भक्ति काल के निर्गुण संतों भक्तों ने उस ब्रह्म को शरीर के भीतर व्याप्त माना। इसलिए ये संत कहते थे, कबीर की कविता, मोको कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। ना मैं मस्जिद, ना मैं मंदिर, ना काबा कैलाश में, कस्तूरी कुंडल बसे। समझिए, NIRGUN KAVYA DHARA की पहली विशेषता निर्गुण ब्रह्म की उपासना। क्यों निर्गुण ब्रह्म? ताकि ईश्वर को मंदिर मस्जिद से निकालकर घट घट व्यापी सभी जीवों के भीतर व्याप्त दर्शाया जा सके। और यदि वह सभी जीवों के भीतर व्याप्त है तो सभी मनुष्य की उत्पत्ति उसी से हुई है। समाज का भेद खत्म हो जाएगा इससे।
निर्गुण साधकों ने समाज के भेद को खत्म करने के लिए निर्गुण ब्रह्म की चर्चा की। और इसलिए कबीर जैसे संत कहते हैं, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, या फिर कांकर पाथर जोर के मस्जिद लिया चिनाए। तो निर्गुण ब्रह्म एक तो अरूपात्मक है, वह सबके भीतर है, और जब सबके भीतर है तो मंदिर मस्जिद की आवश्यकता क्यों? और यदि सबके भीतर है तो समाज में हिंसा घृणा क्यों? इसलिए कबीर जैसे संत कहते हैं, एक बूंद ते विश्व रच्यो है को बाभन को शूद्रा। यदि उसी ब्रह्म से पूरी सृष्टि की रचना हुई है, पूरा विश्व बना है, तो ब्राह्मण कौन, शूद्र कौन? अब आप समझिए, इन संतों का निर्गुण ब्रह्म एक तरफ सामाजिक एकता विकसित करने के लिए है, समाज से कर्मकांड और आडंबरों के विरोध के लिए है। तो आप समझ सकते हैं कि निर्गुण धारा, निर्गुण साहित्य की पहली विशेषता यदि निर्गुण ब्रह्म की उपासना, तो दूसरी विशेषता यदि ब्रह्म का स्वरूप निर्गुण होगा तो अजन्मा होगा, निराकार होगा, अरूपात्मक होगा, अकथ्य होगा, अपरिमित होगा, जिसे कहा सुना न जा सके। तो जिसके बारे में आप कुछ कह न सकें तो कैसा होगा? अनदेखा अनजाना सा, पगला सा, दीवाना सा, जाने वो कैसा होगा रे, प्रश्न उत्पन्न होगा। जहां यह प्रश्न उत्पन्न हो जाए कि ब्रह्म कैसा है, उसका रूप आकार कैसा, अनदेखा अनजाना, तो वहां रहस्यवाद उत्पन्न होगा। इसलिए NIRGUN KAVYA DHARA में रहस्यवाद दूसरी सबसे बड़ी विशेषता है। और तब शुक्ल जी जैसे आलोचकों ने लिखा कि अज्ञात के प्रति जिज्ञासा या अज्ञात के प्रति प्रणय निवेदन ही रहस्यवाद। चूंकि ब्रह्म अनजाना है, उसे देखा जाना नहीं, इसलिए वह अज्ञात है, तो उसके प्रति जो प्रेम। तब आचार्य द्विवेदी लिखते हैं, असीम सत्ता, ब्रह्म कैसी सत्ता, उसकी सीमा नहीं है, उसका कोई डायमीटर नहीं है। तो असीम सत्ता के प्रति ससीम सत्ता, जीव, हम सब कैसी सत्ता है, हमारी सीमा है भाई। हम लोग कट्ठे बीघे में पाए जाते हैं, आजकल तो फेसबुक और व्हाट्सएप पे पाए जाते हैं आप और हम, पहले कट्ठे बीघे में पाए जाते थे। तो जब असीम सत्ता से ससीम सत्ता, जिसकी सीमा हो, निरंतर प्रेम के लिए करे, तो यही रहस्यवाद। अब समझिए, चूंकि ब्रह्म भीतर है, उसका रूप आकार नहीं है और उसे मंदिर मस्जिद में तलाशने नहीं जा रहे हैं, तो भीतर ही भीतर उसे पाने की कोशिश। शरीर के भीतर ही जीव है, शरीर के भीतर ही ब्रह्म है।
जीव को कुंडलिनी कहते हैं, ब्रह्म को महाकुंडलिनी। दोनों को भीतर ही भीतर मिला देना, इसलिए रहस्यात्मक साधना आंतरिक साधना है। कुंडलिनी महाकुंडलिनी मिलन का नाम है। जीव और ब्रह्म का मिलन योग है, इसलिए हठ योग ही रहस्यात्मक साधना है। जो उपासना शरीर के भीतर ही घटित हो, जहाँ शरीर के भीतर ही ब्रह्म और जीव का मेल हो सके, योग हो सके, यही हठ योग है, यही रहस्यात्मक साधना है। तो अब समझिए, NIRGUN KAVYA DHARA की पहली विशेषता निर्गुण ब्रह्म की उपासना, दूसरी विशेषता रहस्यवाद की प्रतिष्ठा, यानी जहाँ निर्गुण धारा होगी वहाँ रहस्यवाद आएगा। तीसरी विशेषता, भाई यदि ब्रह्म अनजाना है, अनदेखा है, तो ज़ाहिर सी बात है उसकी साधना भी जटिल होगी, क्योंकि जहाँ भी उपासना निर्गुण होगी वहाँ रहस्यवाद उत्पन्न होगा, और जहाँ रहस्यवाद आएगा वहाँ याद रखिए जटिलता उत्पन्न होगी, क्योंकि ब्रह्म का रहस्यात्मक रूप, साधना का रहस्यात्मक रूप जो भीतर घटित हो, जोई जोई पिंडे सोई सोई ब्रह्मांडे, अपने आप में जटिल है। तो ऐसी साधना को समझने के लिए गुरु की आवश्यकता पड़ेगी। इसलिए NIRGUN KAVYA DHARA की तीसरी सबसे बड़ी विशेषता गुरु का महत्व। अब देखिए NIRGUN KAVYA DHARA की दोनों शाखाएँ, संत धारा, सूफी धारा। संत धारा यानी कबीर, सूफी धारा यानी जायसी। इन दोनों धाराओं में गुरु को विशेष महत्व दिया गया। कबीर कहते हैं, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए। और ऐसे ही अगर जायसी की बात करें तो कहते हैं, गुरु सुआ जही पंथ दिखावा, बिन गुरु जगत को निर्गुण पावा। फिर कबीर कहते हैं, कबीर लागा जाइया लोक वेद के साथ, आगे थे सतगुरु मेलिया दीपक दिया हाथ। दीपक यानी ज्ञान, ज्ञान यानी गुरु की कृपा। सतगुरु हमसो रीझ कर कहेया एक परसंग, बरस्या बादल प्रेम का भीग गया सबंग। तो जहाँ निर्गुण साधना होगी वहाँ रहस्यवाद उत्पन्न होगा, वहाँ गुरु की आवश्यकता पड़ेगी। ये तीसरी विशेषता। NIRGUN KAVYA DHARA की चौथी सबसे बड़ी विशेषता समन्वयवाद। क्योंकि ये जितने संत थे वो समाज में अभाव, उपेक्षा और अपमान को झेले हुए थे।
यदि संतों को देखें, निर्गुण संतों को, कबीर आदि को, तो ये ज्यादातर निरक्षर थे। इन्हें ना तो शिक्षा का अधिकार था, ना मंदिर प्रवेश की अनुमति थी। ऐसे में इन्होंने देखा कि समाज बटा हुआ है, तो इन्होंने एक ऐसी साधना पद्धति को विकसित करने की कोशिश की जो सामाजिक समन्वय को, सामाजिक एकता को सूत्रपात कर सके। इसीलिए इन्होंने ईश्वर की एकता के माध्यम से, आध्यात्मिक जगत की एकता के माध्यम से लौकिक जगत की एकता को विकसित करने की कोशिश की। और इनका ये उद्देश्य था कि भक्ति कहीं ना कहीं समाज को भी स्वच्छ करे, समाज को स्वस्थ बनाए। और यही वजह है कि सामाजिक समन्वय को ध्यान में रख करके इन्होंने हिंसा, घृणा, व्यभिचार, मूर्ति पूजा, तीर्थाटन, आडंबर का विरोध किया। आप देखेंगे कि निर्गुण संतों ने प्रेम को महत्व दिया। ये जानते थे कि सामाजिक समन्वय, सामाजिक सौहार्दता की तभी स्थापना होगी जब हिंसा घृणा को खत्म किया जा सके, और हिंसा घृणा जैसी चीजें तभी खत्म होंगी जब सामाजिक प्रेम विकसित हो। इसलिए कबीर कहते हैं, पोथी पढ़ी पढ़ी जगमुआ, पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। और तब जायसी कहते हैं, मानुष प्रेम भयउ बैकुंठी, ना ही तो काह छार एक मुट्ठी। ये मनुष्य के प्रेम को ही बैकुंठ की उपमा देते हैं। इन्हें पांडित्य की आवश्यकता नहीं, इनके लिए तो प्रेम जो मर्मज्ञ है, प्रेम का मर्मज्ञ ब्रह्म तत्व का ज्ञाता है। इनके लिए ईश्वर प्रेम का विषय है। इसलिए कहते भी कि इनका ईश्वर अभिव्यक्ति का विषय नहीं है, वो तो अनुभूति का, उसे प्रेम से आप हासिल कर सकते हैं। और इसलिए ताकि ब्रह्म की एकता के माध्यम से सामाजिक एकता विकसित हो, जाहिर सी बात है कि कबीर जैसे निर्गुण संतों की भक्ति समाज से कटी हुई नहीं थी। दोस्तों, NIRGUN KAVYA DHARA की पांचवी सबसे बड़ी विशेषता है योग और भक्ति का सामंजस्य। जाहिर सी बात है कि ये निर्गुण पंथी थे, हठ योग को महत्व दे रहे थे। हठ योग यानी योग, भीतर की साधना। परंतु इसका अर्थ ये नहीं कि ये भक्ति को खारिज कर रहे थे। चाहे आप सूफी जायसी को देखें, चाहे आप ज्ञानाश्रयी संत कबीर को देखें, इन्होंने ज्ञान मार्ग को महत्व दिया, योग मार्ग को महत्व दिया, लेकिन साथ ही उसमें भक्ति को जोड़ा। आचार्य द्विवेदी लिखते हैं, कबीर की वाणी वह लता है जो योग के क्षेत्र में, योग के थलह में भक्ति के बीज पड़ने से उत्पन्न हुई थी। यानी कबीर जैसे साधकों की भक्ति एक ऐसी लता है, उनकी वाणी एक ऐसी लता, उनकी कविता ऐसी है जो योग और भक्ति दोनों के सामंजस्य से है। अब पूछेंगे इसका प्रयोजन क्या है? इनकी भक्ति समाज के एक कोने से जुड़ी हुई नहीं है, बल्कि वह आंतरिक भी है, बाह्य भी है। ये भीतर से ब्रह्म से जुड़ने की कोशिश कर रहे थे तो बाहर से समाज से जुड़ने की कोशिश कर रहे थे। याद रखिए, योग की प्रक्रिया में साधक भीतर से ब्रह्म से तो जुड़ जाता है, लेकिन बाहरी संसार से कट जाता है, वह योगी कहलाता है, संसार से वैराग्य ले ले, यानी एक प्रकार से संसार से पलायन कर जाए। लेकिन निर्गुण साधकों की भक्ति संसार से, समाज से कटी हुई नहीं है। ये भीतर भीतर ईश्वर से जुड़ते हैं तो उस ईश्वर से जुड़ाव को बाहरी समाज से भी जोड़ते हैं। इसीलिए इनका तर्क था कि राम रहीम तो एक है। इसलिए इनका तर्क था हिंदू तुरक का कर्ता एक है। इसलिए इनकी जो कविता है या निर्गुण साधकों की जो साधना है, उसमें कई तत्वों का प्रभाव है। आप देखेंगे कि जायसी मुसलमान होकर भी कहीं ना कहीं वेदांतवाद से प्रभावित थे, उपनिषदों से प्रभावित थे, हठयोगियों से प्रभावित थे। और ऐसे ही कबीर एक निरक्षर होकर, निर्गुण होकर भी रामानंद से भक्ति लेते हैं, सिद्धोनाथों से योग की परंपरा लेते हैं, शंकराचार्य से अद्वैत लेते हैं, सांख्य दर्शन का प्रभाव लेते हैं, सूफियों से प्रेमवाद, इस्लाम से एकेश्वरवाद। जो साधना पूरे समाज को जोड़ने के लिए हो, उस साधना में योग और भक्ति का भी सामंजस्य है। ये भीतर बाहर सबको एक करके देखना चाहते थे। अद्वैत का अर्थ ही है जहां सारे भेद खत्म हो जाएं, ना कोई ब्राह्मण का भेद हो, ना कोई अवर्ण का, ना कोई हिंदू का, ना कोई मुसलमान का। इसलिए निर्गुण साधकों ने कहा, हिंदुअन की हिंदुआई देखी, तुर्कन की तुर्काई। इसलिए इन्होंने कहा, जो तू बाभन बभनी जाया, आन बाट वह काहे नहीं आया। जो तू तुरक तुरकनी जाया, भीतर खतना क्यों न कराया। दोस्तों, NIRGUN KAVYA DHARA की अगली विशेषता है उलटबांसियों और प्रतीकों का प्रयोग।
चूंकि निर्गुण ब्रह्म रहस्यात्मक ब्रह्म है, इसलिए आप उसे सीधे शब्दों से व्यक्त नहीं कर सकते। तो जब सीधे शब्दों से व्यक्त नहीं कर पाएंगे तो प्रतीकों की आवश्यकता पड़ेगी। क्योंकि अजन्मा ब्रह्म है, वह निराकार है, इसलिए कबीर को ब्रह्म और जीव के संबंध को समझाने के लिए प्रतीकों का सहारा लेना पड़ता है। लाली मेरे लाल की जित देखूं उत लाल। इसलिए उन्हें कहना पड़ता है, जल में कुंभ, कुंभ में जल है, बाहर भीतर पानी। और ऐसे ही दोस्तों जायसी जैसे निर्गुण सूफियों ने भी प्रतीकों का सहारा लिया। उनकी कविता में अगर आप देखेंगे तो रत्नसेन जीव का प्रतीक है, पद्मिनी ब्रह्म का, तोता गुरु का प्रतीक है, अलाउद्दीन खिलजी माया का प्रतीक है, राघव चेतन शैतान का प्रतीक है, चित्तौड़ शरीर का प्रतीक है और सिंघल हृदय का। ये निर्गुण संत भक्त, निर्गुण साधक बिना प्रतीकों के अपनी बात नहीं कह सकते थे। ऐसे ही कबीर जैसे संतों को उलटबांसियों की आवश्यकता पड़ी। सांसारिक कथन के विपरीत कथन को उलटबांसी, उल्टी वाणी कहते हैं। क्यों इसकी आवश्यकता पड़ेगी? जब दुश्मन मजबूत हो, उसके खिलाफ आप कोई बात सीधे कह सकते हैं? नहीं। आप किसी को कहना चाहते हैं कि तू एक नंबर का दुष्ट है, पापी है, मतलब बहुत सारी गालियां देना चाहते हैं, लेकिन वो मजबूत है, तो आप कहते हैं यार तुम तो ग्रेट हो। ये उलटबांसी है। इन निर्गुण संतों ने सामंती समाज का विरोध किया था। अब जरा सोचिए, खुद तो अवर्ण थे, निरक्षर थे, तो ये ताकत साहस कहां से लाते कि उस समय के सामंती प्रबल सवर्णवादी समाज का ये विरोध कर सकते थे। इसीलिए एक तो उस समाज के विरोध के लिए उलटबांसी। ये जानते थे कि बिना उलटबांसियों के सामाजिक रूढ़ियों का विरोध नहीं किया जा सकता। उलटबांसियों का दूसरा कारण था, ये निर्गुण ब्रह्म की चर्चा कर रहे थे, रहस्यात्मक साधना की बात कर रहे थे। शरीर के भीतर ब्रह्म और जीव के मिलन की तीव्र अनुभूतियों को आप सीधे शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकते। जब भावनाओं का आवेग हो, जब तीव्र भावनाएं हों, तो उन्हें सीधे शब्दों में, सपाट शब्दों में आप व्यक्त नहीं कर सकते। तीव्र अनुभूतियों को, भावनाओं के आवेग को व्यक्त करने के लिए उलटबांसी चाहिए। आप सुबह से शाम तक भूखे हों किसी की प्रतीक्षा में, और रात को आके पूछता है कि यार तुमने तो खाना खा लिया होगा, आप क्या कहेंगे कि ना मैंने अभी तक नहीं खाया है, कलेजा जला हुआ है, तीव्र अनुभूतियां हैं, तो आप कहेंगे मत पूछ दोस्त, आज इतना खाया हूं कि जन्म जन्म भूख नहीं लगेगी। ये उलटबासी है। निर्गुण संतों ने उलटबासियों का प्रयोग इस अर्थ में भी किया क्योंकि ब्रह्म और जीव की तीव्र अनुभूतियों, रहस्यात्मक अनुभूतियों के लिए इन्हें उलटबासी की आवश्यकता थी। इसलिए लिखते हैं, कबीरदास की उल्टी बाणी, बरसे कंबल भीजे पानी। अब समझिए, पानी बरसता है, कंबल भीगता है, लेकिन इन्होंने कहा बरसे कंबल भीजे पानी। कंबल यानी गुरु की छाया, कृपा, और पानी यानी माया। गुरु की कृपा हो जाए तो माया खत्म हो जाए, माया खत्म हो जाए तो ब्रह्म और जीव के बीच का भेद खत्म हो जाए। दोस्तों, NIRGUN KAVYA DHARA की एक बहुत बड़ी विशेषता है लोक बोली का प्रयोग, लोक तत्वों का प्रयोग। चूंकि ये निर्गुण साधक सामाजिक जागरण का प्रयास कर रहे थे, भक्तिकाल मध्यकालीन लोक जागरण की अभिव्यक्ति है, आम जनता को जगा रहे थे, इसलिए इन्हें संस्कृत जैसी आभिजात्य भाषा की आवश्यकता नहीं थी, लोक बोली। और तब कबीर जैसे लोग पंचमेल खिचड़ी, यानी आप देखें तो भोजपुरी, ब्रज, खड़ी बोली, हरियाणी, पंजाबी, इन सभी बोली तत्वों को मिला करके अपनी बात कह रहे थे। और लिखते भी हैं, संस्कृत है कूपजल, भाखा बहता नीर, लोक बोली की आवश्यकता। और जायसी जैसे निर्गुण संत अपनी बात कहने के लिए ठेठ देशज अवधी का प्रयोग कर रहे थे। तो NIRGUN KAVYA DHARA की यह एक अगली विशेषता है, लोक बोली का प्रयोग, लोक चेतना का प्रयोग। NIRGUN KAVYA DHARA की अगली विशेषता है लोक जागरण। ये मध्यकालीन सामंती समाज को रूढ़ियों से जगा रहे थे, इसलिए जब आम आदमी को जगाया जाए तो उसी की भाषा, उसी की बोली में। और तब इन्होंने संस्कृत जैसी शास्त्रीय भाषा का विरोध किया। कबीर ने तो पुस्तकीय ज्ञान का विरोध किया, शास्त्रों का विरोध किया। इन्होंने पंडित और मौलवियों, यानी पंडितों के कठमुल्लेपन, पंडितों के पोंगेपन और मौलवियों के कठमुल्लेपन का इसीलिए विरोध किया क्योंकि इनकी बातें शास्त्रीय थीं। और तब कहा भी, पंडित और मसालची दो सूझत नहीं। कहा भी, पंडित और मुल्ला जो कह दिया, छाड़ी चले हम कछु नहीं लिया।
तो ज़ाहिर सी बात है कि NIRGUN KAVYA DHARA लोक बोली के माध्यम से लोक जागरण को महत्व देने वाली धारा है। तो क्या मैं उम्मीद करूँ कि कुछ बातें समझ में आई? यदि NIRGUN KAVYA DHARA की विशेषता लिखनी हो तो आप निर्गुण ब्रह्म की चर्चा करें, रहस्यवाद की चर्चा करें, गुरु के महत्व की चर्चा करें, सामाजिक समन्वय की बात करें, कर्मकांडों के विरोध की बात करें, लोक चेतना की बात करें, लोक बोली की बात करें, प्रतीकों उलटबासियों के प्रयोग की बात करें। अगले वीडियो तक बने रहिए। अगले वीडियो से हम लोग बीपीएससी और उत्तर प्रदेश पीसीएस में, झारखंड पीसीएस में पूछे जाने वाले कुछ स्वतंत्र मुद्दों पर भी बात करेंगे। तब तक ढेर सारी शुभकामनाएँ। नमस्ते दोस्तों।